गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक ऐसी आइकन की लाइब्रेरी के बारे में जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हैं अपने H T M L, C S S, JavaScript और React के प्रोजेक्ट्स में। इस लाइब्रेरी की सबसे खास बात यह है कि आप लोग इस लाइब्रेरी के आइकन्स को absolutely free of cost use कर सकते हैं। कभी भी हम लोग को कोई आइकॉन चाहिए होता है तो हम लोगों को जाना पड़ता है गूगल पर, फिर उस आइकन को सर्च करो, फिर अपने पसंदीदा फॉर्मेट में उसको डाउनलोड करो। I think all this is a lot of pain. अगर आपके पास एक ऐसा टूल हो जो कि विद इन React रहते हुए या फिर आपको एक सिंगल क्लिक पर कॉपी पेस्ट करवा के दिखा दे आइकन्स, तो काफी कन्वीनियंस हो जाता है। तो चलते हैं इस लाइब्रेरी को एक्सप्लोर करते हैं। Let's move on to computer screen now. So guys, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा इसके बारे में। Hugeicons नाम की ये एक वेबसाइट है जिसको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो ओवर पच्चीस हज़ार आइकन्स को यूज़ करने के लिए। अब यहाँ पर काफ़ी कमाल के आइकन्स आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया बात पता है यहाँ पर क्या है कि आप जा सकते हो यहाँ पर आइकन्स व्यूअर पर और कोई भी आइकन की एस वी जी फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो जैसे मान लो मेरे पास ये Hugeicons के नाम से फोल्डर बना हुआ है, मैं इसको खोलने वाला हूँ वी एस कोड में, और वी एस कोड में खोलकर मैं यहाँ पर index dot H T M L लिखूंगा and let's design a nav bar. तो लेट्स से मुझे यहाँ पर एक नैव बार डिजाइन करना है। मैंने लिखा नैव, मैंने लिखा यू एल, मैंने लिखा एल आई, मैं कहूँगा यहाँ पर होम, एंड लेट से मैंने इसको रेप्लिकेट भी कर दिया। खोल देता हूँ मैं यहाँ पर स्क्रीन कास्ट मोड आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को आसानी हो देखने के लिए। और यहाँ पर आप लोग देखो, जैसे ही मैं ये करूँगा होम, और इसके बाद लेट से मैं कहता हूँ अबाउट, और यहाँ पर मैं कहता हूँ कॉन्टैक्ट अस, और यहाँ पर एक style dot C S S में डाल देता हूँ। ये बाय the way एक plain H T M L, C S S, JavaScript का मैंने प्रोजेक्ट बना दिया है जस्ट टू शो you कि किस तरह से ये चीज़ काम करती है। अब हाँ, मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कि जो मेरा नैव बार है, मैं कह सकता हूँ यहाँ पर जो नैव बार के अंदर यू एल है उसके डिस्प्ले को कर दो फ्लेक्स, और उसके जो एल आईज हैं नैव के यू एल के जो एल आईज हैं उसके अंदर पैडिंग को कर दो से 23 पिक्सल्स, और उसी के साथ साथ क्या कर सकते हैं हम कि जो लिस्ट स्टाइल है उसको कर देंगे हम क्या, नन। ठीक है, I guess मैंने लिंक नहीं किया है तो मैं यहाँ पर लिंक का इस्तेमाल करूंगा और लिंक सी एस एस का इस्तेमाल करूंगा। ये style dot C S S को कर दूंगा और यहाँ पर आप लोग देख लो, यहाँ पर होम, अबाउट और कॉन्टैक्ट अस आपको देखने को मिल रहा है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर, अ, आऊँगा और लेट अस से मैं नैव के अंदर एक, अ, डिव रखना चाहता हूँ, इसमें मैं कहता हूँ class is equal to logo, और मैं यहाँ पर लेट अस से एक, अ, लोगो रखना चाहता हूँ। मान लो मैं चाहता हूँ क्लॉक, मान लो मेरी ये क्लॉक है और नैव को भी मैं डिस्प्ले फ्लेक्स कर देता हूँ, तो nav display flex, display flex, justify content, और मान लो मैं कह देता हूँ स्पेस अराउंड। ठीक है, और ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। और अलाइन भी कर दूंगा सेंटर में, नैव का अलाइन आइटम से भी सेंटर कर देता हूँ। और इसके बाद आप लोग देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। मान लो मैं यहाँ पर एक आइकन यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं आइकन को यूज़ कर सकता हूँ। ये मेरा नैव बार है बाय the way, और इसका मैं अगर कलर चाहूँ नैव बार का तो मैं बैकग्राउंड कर दूंगा ग्रे, और कलर कर दूंगा वाइट एंड एग्जैक्टली ग्रे नहीं करूँगा यार, थोड़ा ब्लैक की तरफ करूँगा, ब्लूइश ब्लैक थोड़ा सा, लेट से ये ये कलर, ठीक है, ये कलर काफ़ी सही लग रहा है। और ये मुझे नैव पर नहीं चाहिए, मुझे सॉरी इस पर नहीं चाहिए, नैव पर चाहिए, ठीक है। तो इसको मूव कर लेते हैं, ठीक है, और ये इस तरह से आपका नैव बार दिखेगा। एक सी एस एस रीसेट लगा दूंगा, यहाँ पर लिखूंगा स्टार पैडिंग ज़ीरो और मार्जिन ज़ीरो, ठीक है, एम ज़ीरो कर दूंगा। और आप लोग देखो अभी हमारा नैव बार कुछ इस तरह से दिख रहा है, काफ़ी बढ़िया नैव बार बन गया। फॉन्ट्स वगैरह देखो चेंज कर ही सकते हैं हम लोग, ठीक है, उसकी कोई टेंशन नहीं है। अब मेरे लिए यहाँ पर क्लॉक के आइकन को यहाँ पर सर्च करना है मुझे, और जैसे ही मैंने क्लॉक के आइकन को यहाँ पर सर्च किया, देखो अलार्म क्लॉक का आइकन आ गया और मैं यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट कर सकता हूँ। अब यहाँ पर देखो ये आइकन मुझे फ्री में मिल रहा है, तो मैं इसकी एस वी जी को कॉपी कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर आके इसको डायरेक्टली पेस्ट कर सकता हूँ। तो मेरे लिए सिर्फ इतना आसान है इस अलार्म क्लॉक को यहाँ पर रखना। तो मैंने यहाँ पर इसकी एस वी जी को कॉपी पेस्ट किया एंड आप लोग यहाँ पर देखो कि ये एस वी जी जो है मुझे दिख रही है। अब यहाँ पर ये जो एस वी जी है इसमें मुझे कलर देना पड़ेगा एंड मैं डेफिनेटली अपने बैकग्राउंड कलर को वाइट कर दूंगा या फिर थोड़ा लाइट वाला कलर कर दूंगा। इसको मैं कर दूंगा ब्लैक, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ये होता ही है। तो ये देखो आइकन मेरा यहाँ पर दिख जाएगा एंड डेफिनेटली मैं इसको थोड़ा नीचे ला सकता हूँ, वो मैं कैसे लाऊंगा ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये मेरा लोगो है, इसको मैं डिस्प्ले फ्लेक्स दे सकता हूँ, डिस्प्ले फ्लेक्स, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, justify content center, align item center, और ये जो हमारी एस वी जी है ना, इसको मैं थोड़ा बहुत एक्स में पैडिंग दे दूंगा। तो इसको पैडिंग देकर हम आराम से जो है ये चीज़ कर सकते हैं। तो ये जो डिस्प्ले फ्लेक्स में जैसे ही इसको दूंगा क्लास लोगो को, ये मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो मैं कहूँगा यहाँ पर डॉट लोगो और डिस्प्ले हो जाएगा फ्लेक्स, ठीक है, डॉट लोगो डिस्प्ले फ्लेक्स। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो एक्स है, एक्स में मैं पैडिंग दे सकता हूँ। तो मैं लिखूंगा यहाँ पर एस वी जी और इसके बाद मैं लिखूंगा पैडिंग, लेट अस से मैं लिखूंगा 23 पिक्सल्स। तो यहाँ पर पैडिंग को 23 पिक्सल्स अगर मैं कर दूंगा तो ये एक्चुअली सारी दिशाओं से पैडिंग इसको मिल गई है। तो मैं एक्चुअली इस तरह से देना चाहूँगा पैडिंग इसको, थोड़ी सी मैं इसकी साइज़ को भी कम करना चाहूँगा, कुछ ऐसे। यहाँ पर जस्टिफाई अलाइन सेंटर कर दिया मैंने और ये देखो सब कुछ सेंटर पे आ गया। हाँ ये 23 पिक्सल थोड़ी सी ज़्यादा है, आई अंडरस्टैंड दैट, तो 13 पिक्सल कर देते हैं। तो कुल मिलाकर इतना आसान है आप लोगों के लिए आइकन्स की मदद से वेबसाइट को बनाना। अब यहाँ पर फॉन्ट फून्ट थोड़ी बहुत आप लोग चेंज करोगे ना तो ये और बेटर दिखेगा। अब इसी की एक और गेम चेंजिंग चीज़ जो कि N P M C L I S का फॉर डेवलपर्स, अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन में जाएँ तो आप एक एन पी एम प्रोजेक्ट के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं। और आपने सिंपली करना क्या है कि ये N P X Hugeicons pro latest करके आपको इसको ऐड कर लेना है, ठीक है। अगर आप इसको चाहें तो डेव डिपेंडेंसी के तौर पे भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं एक काम करूंगा, यहाँ पर नेक्स्ट ऐप जो है मैं यहाँ पर लिखूंगा क्रिएट नेक्स्ट ऐप, जो कि मैं करना चाहता हूँ, क्रिएट नेक्स्ट ऐप, और यहाँ पर आ, हम कुछ इस तरह से एक नेक्स्ट ऐप क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपने टर्मिनल को खोलूंगा और इसको पेस्ट करूंगा और येस, और इसके बाद मुझसे प्रोजेक्ट का नाम पूछा जा रहा है तो मैं कहूँगा इसका नाम आइकन रख देता हूँ, TypeScript no, ESLint no, Tailwind yes, S R C no, AppLoader yes, और यहाँ पर मैं डिफ़ॉल्ट एलियस को चेंज नहीं करना चाहता हूँ। और आप लोग देखो यहाँ पर कि ये बन रही है हमारी ऐप, जिस दिन में बन रही है। Let's open it in code, not in PowerShell, sorry, in code, shift right click और ओपन विद कोड। और ये हमारा जो प्रोजेक्ट है वो ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। येस, जैसे ये हो जाएगा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से एज अ डेव डिपेंडेंसी आप लोग सिर्फ ये वाला कमांड चला के, जो कि मैंने यहाँ से कॉपी किया था, ये N P M I minus minus save dev वाला जो कमांड है उसको मैं कॉपी करूँगा और इसके बाद यहाँ पर इसको करूँगा पेस्ट और ये as a dev dependency install हो जाएगा। फिर इसके बाद मैं इस तरह से आइकन्स को लिस्ट कर सकता हूँ, Hugeicons pro, latest list variants, list categories, इस तरह से मैं कर सकता हूँ। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स इसके दिए हुए हैं। Output D I R is equal to S R C, आप कहीं पर भी आउटपुट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं Hugeicons को। तो मैं ये चीज़ आप लोगों को करके दिखाऊंगा। तो अभी मैं क्या करूँगा कि ये जो कमांड्स हैं इनको आप लोगों को यूज़ करके दिखाता हूँ। अब मैंने यहाँ पर N P X Hugeicons pro latest के नाम से इसको इंस्टॉल कर लिया है और मैंने यहाँ पर अपने पैकेज डॉट जेसन के अंदर एक आइकन्स नाम की स्क्रिप्ट बनाई है। अब अगर आप लोगों के पास इनका प्रो प्लगइन है तो आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। मैं आप लोग को बता दूँ कि अगर आप लोग इसको चलाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एन पी एक्स भी लिखना पड़ता है। और अब अगर मैं यहाँ पर एक नया टर्मिनल खोलूँ और यहाँ पर मैं लिखूँ एन पी एम रन और आइकन्स, और यहाँ पर मैं ये लिस्ट आइकन्स हटा दूंगा, या फिर मैं एक काम करता हूँ इसको रहने देता हूँ। आप देखो यहाँ पर ये मुझे आइकन्स की लिस्ट देखने को मिल रही है और ये सारे आइकन्स इसने देखो लिस्ट कर दिए। अब अगर आप लोग चाहते हो इसका यूजेज देखना, इसे कॉपी करके डायरेक्टली भी आप लोग चला सकते हो। स्क्रिप्ट से जस्ट एक शॉर्टकट आप लोगों को मिल जाता है। अब देखो मैंने इसको यहाँ पर चलाया, जैसे ही मैं इसको चलाऊंगा यहाँ पर लिख कर आ रहा है गेट Hugeicons प्रो। अगर मेरे पास प्रो वर्जन है इसका तो मैं लॉग इन कर सकता हूँ एक्चुअल में अपने अकाउंट में। और अगर मैं एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ आइकन्स तो मैं इस कमांड का इस्तेमाल करके कर सकता हूँ। लेकिन इसके जो फ्री आइकन्स हैं वो आप लोग हमेशा इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे ज़्यादा जो मैं यूज़ करता हूँ S V G icons use करता हूँ इसके। आप जैसे ही स्ट्रोक पर क्लिक करोगे आपको इसके एस वी जी आइकन्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो स्ट्रोक वाले आइकन्स जो है वो एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो। इसका React पैकेज आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बेसिकली ये Hugeicons प्रो का NPM project है। और इसके बाद इसको यूज़ करना बेहद आसान हो जाता है। आप ये कमांड रन करके डायरेक्टली जो है वो आइकन्स को यूज़ कर सकते हो। उसका वेरिएंट, कैटेगरी, लैंग्वेज जो भी आप लोगों को देनी है वो दे दो और आपका डाउनलोड हो जाएगा आइकन। जैसे मैं इसको अगर कॉपी करूँ कमांड को और इसके बाद यहाँ पर मैं पेस्ट करूँ तो आप लोग देखो कि एन पी एक्स लगाना पड़ेगा मुझे, एन पी एक्स। और जैसे मैंने ये किया आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने कहा था आउटपुट डायरेक्टरी एस आर सी के अंदर डाल दो और यहाँ पर ये देखो ये सारे आइकन्स मुझे देखने को मिल गए। और सबसे बढ़िया बात यह है कि ये टी एस एक्स में मुझे देखने को मिले। अब मैं तो टाइपस्क्रिप्ट यहाँ पर यूज़ कर नहीं रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर React जे एस एक्स कर दूंगा इसको। और जैसे ही मैं इसको React जे एस एक्स करूँगा मुझे ये आइकन जे एस एक्स में देखने को मिल जाएंगे। तो आप देखो इसको जे एस एक्स में यूज़ करना कितना आसान है। एज अ कंपोनेंट ये आइकन्स जो है एक्सपोर्ट हो गए हैं। अब इनको मैं कैसे यूज़ करूँ अपने जो पेज है उसमें, तो मैं जाऊँगा यहाँ पब्लिक में, इनफैक्ट ऐप में जाऊँगा, पेज डॉट जे एस में जाऊँगा और ये वाला जो मेन है इसको हटाऊंगा और यहाँ पर एक और मेन बनाऊंगा मेन और उप्स मैं यहाँ पर इसको जे एस एक्स कर लेता हूँ, JavaScript React. हाँ, अब मैं एमिट यूज़ कर पा रहा हूँ। और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, लिखूँगा ऐड ज़ीरो वन आइकॉन, ठीक है, तो ऐड ज़ीरो वन आइकन, और मैं यहाँ पर कहूँगा import add zero one icon and that's about it. इतना ही आसान है यार। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट, आई गेस मैंने यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? नहीं, ये मेन गलती से इंपोर्ट हो गया था। But N P M run dev जैसे ही मैं रन करूँगा, आप लोग भी देखना कि यहाँ पर मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो N P M run dev तो मैंने कर दिया है और लोकल होस्ट करने की देर है बस। तो यहाँ पर localhost colon three thousand and let's open it in a new tab. और इसको जैसे मैं न्यू टैब में खोलूँगा, आप देखो कि local host colon three thousand. Actually मैंने दोनों टी एस एक्स और जे एस एक्स एक्सपोर्ट कर दिए, तो I move it to recycle bin and दोबारा से मैं एक्सपोर्ट करूँगा अपना ये जो आइकन है उसको, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा भी ऐसे करता हूँ और मैं लिखूँगा एन पी एक्स और इसको React J S X and let's wait for all the icons to build. And यहाँ पर आप देख सकते हो राइटिंग कर दी इसने, डायरेक्टरी में राइट कर दिए सारे आइकन्स। तो यहाँ पर एक इंडेक्स डॉट जे एस जो बनी थी उसको मैंने डिलीट कर दिया एंड अब मैं इसको जैसे इंपोर्ट करूँगा, आप देख सकते हो मैं अपने आइकन को इंपोर्ट करके इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आप देखो मेरा प्लस आइकन मुझे देखने को मिल गया। तो जो जो आइकन्स आप लोगों को चाहिए उनको आप लोग एक्सपोर्ट कर सकते हो और अपने React Projects में इस्तेमाल कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि ये स्ट्रोक वाले जो आइकन्स हैं वो इनके फ्री हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया लाइब्रेरी है, आप लोग अगर इसके बेसिक आइकन्स फ्री में यूज़ करना चाहते हैं यू आर वेलकम. लेकिन अगर आप लोग इनको खरीदना चाहते हैं आइकन्स को, क्योंकि कभी-कभी हम लोग बड़े क्लाइंट्स के लिए काम कर रहे होते हैं और इस तरह की लाइब्रेरीज को ख़रीदना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती है if you are working on huge projects, तो आप लोग इनको ख़रीद भी सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक डाल दूँगा आप लोगों के लिए, और वरना तो आने वाले Projects में मैं इस लाइब्रेरी को काफ़ी इस्तेमाल करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड सी ये लाइब्रेरी लगी और इनके जो आइकन्स हैं वो भी काफ़ी बढ़िया हैं। अब इसको इस्तेमाल करने का एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि ये काफ़ी सही है, अच्छे दिखने वाले ब्यूटीफुल आइकन्स हैं, कंसिस्टेंट है काफ़ी, और 6000 से भी ज़्यादा आइकन, साढ़े छः हज़ार अराउंड इसमें फ्री आइकन्स आपको देखने को मिल जाते हैं। React J S, S V G, React TypeScript सब आप लोग यूज़ कर सकते हैं। प्लस आप लोग आइकन्स को सेलेक्ट करके साइज़ और कलर चेंज कर सकते हैं इस कमांड का इस्तेमाल करके, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया। आप यहाँ पर इसका जो वेरिएंट है वो चूज़ कर सकते हैं। अब आप लोग यहाँ पर एस वी जी के पैरामीटर्स को चेंज करके भी यहाँ पर इसके कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। एज अ प्रॉप आप लोग भेज रहे हैं जो चीज़ यहाँ पर वो लागू हो जाएगी। तो आपको कैसी लगी है यूआई लाइब्रेरी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.